दिल्ली बिधान सभा का बजट सत्र आज से शुरू हो रहा है और इसकी सुरुवात अभी से कुछ देर बाद दिल्ली के उपराजिपाल अनील बैजल के अभिवासन से होगी अभिवासन में आम तोर पर सरकार की उपलबधियों और योजनाओं का बखान किया जाता है तो उम्मीद की जा रहे है कि उपराजिपाल आप सरकार की योजनाओं के बारे में बिस्तरित जानकारी देंगे और लेखा जोखा पेस करेंगे उपराज्येपाल के अभिवासन के बाद आदे घंटे का ब्रेक होगा और उसके बाद उपराज्येपाल के अभिवासन पर सदन में चर्चा होगी गोपाल राय धन्यवाद प्रस्ताव पेस करेंगे और इस दोरान पुलवावा में सहीध हुए जबानों को भी स्रधांजली दी जाएगी तथा पिछले दिनों करोल भाग अरपित होटल में जो आगजनी में 17 लोगों की मौत हुई थी उस पर भी बिधान सभा में सोग प्रस्ताव पेस किया जाएगा नई दिल्ली से आशुतोष ज्जा एटीवी भारत के लिए